Hi friend, I.D.Sir.Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम प्रीवियस ईयर में पूछे गए बायोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। इसके पहले कोशिका से जितने भी क्वेश्चन आते हैं उसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हम ए एनिमल एनिमल सेल और प्लांट सेल के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे Tissue के बारे में, यानी ऊतक। ऊतक क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे। ऊतक क्या होता है? एक ग्रुप ऑफ सेल, ठीक है, यानी क्या बोलते हैं इसको, कोशिका के समूह को क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। चलिए इसके देखते हैं क्या क्वेश्चन पूछा है। दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में वसा संचायक ऊतक कौन सा है? तो वसा वाला जो होता है कौन सा होता है? एडिपोज ऊतक होता है। हमारे शरीर में वसा संचायक ऊतक एडिपोज ऊतक है। कौन है? एडिपोज ऊतक होता है। अगला क्वेश्चन है, ऊतक क्या होते हैं? तो दोस्तों, वो कोशिकाएं जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाएंगे? ऊतक कहलाए। तो जो दिखने में और कार्य करने में क्या हो, समान हो, वही क्या कहलाता है? ऊतक होता है। दिखने में समान हो लेकिन कार्य करने में समान नहीं होता तो वो ऊतक नहीं कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि उन कोशिकाओं के समूह को जिन जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान होती है, जो एक विशेष कार्य करने के लिए विशेषज्ञता प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए शरीर में मांसपेशियों की कोशिकाएं उन मांसपेशियों को बनाती हैं जो शरीर की गति से संबंधित है, तो क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों? ऊतक कहते हैं। तो इसको क्या कहते हैं दोस्तों? ऊतक कहते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं? ऊतक कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है चार नंबर वाला, रक्त और हड्डियों को कहा के उदाहरण हैं। रक्त और हड्डियों के उदाहरण है तो कौन होता है? संयोजी ऊतक होता है। क्या होता है? संयोजी ऊतक, यानी कनेक्टिव Tissue बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है? कनेक्टिव Tissue, या इसको सरल, ये तरल संयोजी ऊतक भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो रक्त, रक्त और हड्डियों के उदाहरण है किसके? संयोजी ऊतक। रक्त दिया रहे, हड्डियाँ दिया रहे, उपास्थि दिया रहे, किसके उदाहरण होते हैं? संयोजी ऊतक के होते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्यों में एक संयोजी ऊतक के उदाहरण को पहचान कीजिए। तो संयोजी ऊतक क्या हो जाएंगे इसमें? हड्डी, रक्त और उपास्थि होता है, तो कौन सा हो जाएगा? हड्डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजी ऊतक है? तो कौन सा हो जाएगा? हड्डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि एक संयोजी ऊतक है, तो संयोजी ऊतक क्या हो जाएगा? रक्त हो जाएगा। इसमें कौन सा हो जाएगा? बी वाला। क्वेश्चन नंबर आठ देख लीजिए कि रक्त एक प्रकार का ऊतक है, तो रक्त एक प्रकार का होता है? संयोजी ऊतक होता है। कैसा होता है? संयोजी यानी कनेक्टिव Tissue होता है।
अगला क्वेश्चन है, रक्त क्या है? तो रक्त क्या है? एक संयोजी ऊतक है। तो क्या है रक्त? एक संयोजी ऊतक। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। देखिए एक ही एक ही क्वेश्चन बार बार घुमा के पूछा है। हमारे शरीर की हड्डियों में कौन से ऊतक पाए जाते हैं? तो कौन से पाए जाते हैं? संयोजी ऊतक, तरल संयोजी ऊतक याद कर लीजिए दोस्तों। ये होता है हमारा ब्लड होता है, यानी बोन हड्डियाँ होती है, और एक होता है उपास्थि बोला जाता है, वो भी क्या होती है? कनेक्टिव Tissue होता है, यानी संयोजी ऊतक होता है। दस के बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। यह मुंह की परत से बनी होती है। तो मुंह की परत से किससे बनी होती है? ये होता है स्क्वेमस एपिथेलियम, यानी पपड़ीदार उपकला। किससे बनी होती है? पपड़ीदार उपकला से बनी होती है। जो हमारी मुंह की परत होती है वो किससे बनी होती है? पपड़ीदार उपकला। इसको इंग्लिश वाला याद कर लीजिए क्योंकि कभी-कभी इंग्लिश वाला पूछता है, स्क्वेमस एपिथेलियम। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में कई अंग है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग सबसे बड़ा है? तो सबसे बड़ा हमारा अंग क्या कौन सा होता है? त्वचा यानी स्किन हमारा क्या होता है? सबसे बड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच ऊतक बना था। त्वचा के नीचे दोस्तों क्या होता है? वसा होता है। क्या होता है? वसानी फैट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या एक पशु ऊतक नहीं है? तो दोस्तों पेशी ऊतक, संयोजी ऊतक, तंत्रिका ऊतक, उपकला ऊतक, ये चारों क्या होते हैं? पशु ऊतक होते हैं, इसलिए क्या है? क्वेश्चन ही गलत है। अगला क्वेश्चन है, ऊतक हमारे मुंह के आंतरिक स्तर बनाते हैं, ठीक है। तो कौन बनाते हैं दोस्तों? अभी बताए हैं स्क्वेमस एपिथेलियम होता है। तो देखिए इसमें दो आ गया, ठीक है। तो जो सरल सरल स्क्वेमस एपिथेलियम होता है वो ऊतक हमारे मुंह के आंतरिक स्तर को बनाता है। कौन सा? सरल स्क्वेमस एपिथेलियम। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा इसका? बी वाला हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बी वाला। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम किसमें मौजूद होता है? तो बताना है किसमें मौजूद होता है भाई? स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस तो हमारे स्किन यानी त्वचा में मौजूद होता है। अगला क्वेश्चन है, ऊतक में मैट्रिक्स होते हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में सन्निहित होती है, किसमें? संयोजी ऊतक में, ठीक है, किसमें? संयोजी ऊतक में। अगला क्वेश्चन है, पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों पेशी ऊतक तीन प्रकार के होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं इसके बारे में देख लीजिए। पेशी ऊतक अनेक लंबे बेलनाकार वस्तु तंतुओं रेशों से बना होता है जो समानांतर पंक्ति में उपस्थित होते हैं। तो ये सब नहीं पूछेगा, सीधे सीधे पूछता है पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। रेखित पेशी होता है, अरेखित पेशी होता है और हृदय पेशी होता है। रेखित, अरेखित और हृदय पेशी, बस इतना ही पूछता है, इतना डिटेल नहीं पूछता है। मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाह्यतम परत कहलाती है, तो बाह्यतम परत कौन होता है? एपिडर्मिस होता है। क्या होता है? एपिडर्मिस होता है। मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाह्यतम परत क्या कहलाती है? एपिडर्मिस कहलाती है। उन्नीस का कौन सा हो जाएगा? सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस।
निम्न निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है? तो कौन सा होता है? एपिडर्मिस क्या होता है? सबसे बाहरी हिस्सा होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजी ऊतक नहीं है? तो दोस्तों अस्थि और उपास्थि और रक्त ये तीनों क्या होते हैं? संयोजी ऊतक होते हैं। अस्थि यानी हड्डियाँ, रक्त यानी ब्लड, उपास्थि ये अस्थि का ही एक भाग होता है जो मुलायम हड्डियाँ होती है उसी को उपास्थि कहा जाता है, जो गले वले में पाया जाता है, तो इसी को कार्टिलेज भी कहा जाता है। इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं? कार्टिलेज। तो ये सब क्या होते हैं? कनेक्टिव Tissue यानी संयोजी ऊतक होते हैं। तो संयोजी ऊतक कौन सा नहीं होगा? तंत्रिका कोशिका। अगला क्वेश्चन है, इसके स्क्वेमस एपिथेलियम ऊतक फेफड़ों के एल्वेलाई और जानवरों के अन्य हिस्सों में पाया जाता है। जहाँ संकुचन और विश्राम होता है उसमें क्या होता है? अस्थायी होता है, ठीक है। जहाँ अस्थायी संकुचन और विश्राम होता है क्या होता है? अस्थायी होता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनी होती है? तो ये किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनी होती है? तो अधिचर्म कोशिका से बनी होती है। किस प्रकार के? अधिचर्म कोशिका से जो हमारी कोशिका से त्वचा बनी होती है, ठीक है। इसमें पूछा है दोस्तों किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनी होती है? तो अधिचर्म कोशिका से हमारी त्वचा बनी हुई होती है। अगला क्वेश्चन है कि ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाती है। किस प्रकार के पूछा है कि ऊतक के प्रकार है जो ग्रंथियां बनाती हैं वो होते हैं एपिथेलियल होते हैं। क्या होते हैं? एपिथेलियल ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं। यानी चौबीस का कौन सा सही हो जाएगा? बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जंतु कोशिकाओं में वृक्क को यांत्रिक समर्थन प्रदान करने के लिए एपिथेलियम इसकी आंतरिक परत निर्मा निर्मित करता है। कौन हो जाएगा? आयत फल की क्यूबोइडल, ठीक है। एक पूछा है जंतु कोशिकाओं में वृक्क को यांत्रिक समर्थन प्रदान करने के लिए एपिथेलियम इसकी आंतरिक परत निर्माण करता है, तो कौन सा हो जाएगा? आयत फल की। कौन सा हो जाएगा? आयत फल की। अगला क्वेश्चन है, ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाती है, तो एपिथेलियम, ये क्वेश्चन ऊपर पूछा जा चुका है, एपिथेलियम ऊतक प्रकार की ग्रंथियां बनाती है। अगला क्वेश्चन है, हिस्टामिन स्रावक कोशिकाएं में पाई जाती हैं, किसमें पाई जाती है? संयोजी ऊतक में। किसमें पाई जाती हैं? संयोजी ऊतक में हिस्टामिन स्रावक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, अवकाशोतक एरियल Tissue के बीच एक पूरक ऊतक फिलर Tissue का काम करता है। किसके? त्वचा और मांसपेशी, त्वचा और मांसपेशियों के बीच ये काम करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर, निम्न में से लाल संवहनी संयोजी ऊतक हैं, तो लाल संवहनी संयोजी ऊतक कौन से होते हैं? रुधिर होते हैं, ठीक है, ब्लड को ही कहा जाता है संयोजी ऊतक। इसमें पूछा लाल संवहनी संयोजी ऊतक कौन से हो जाएंगे? रुधिर हो जाएंगे। उनतीस के बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं तीस, ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करता है तो ऊतक किस प्रकार ग्रंथियों का निर्माण करता है? संयोजी, ठीक है, संयोजी ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करता है। तो कौन सा सही हो जाएगा? तीस का सी हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, बी दिया है इसमें, क्वेश्चन कुछ गलत पढ़ लिया क्या? आइए देखते हैं। कह रहा तीस वाला वो ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं, तो वाहिका ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करता है। सॉरी दोस्तों, ये वाहिका ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करता है, हमने ब्लड वाला समय लिया था इसलिए गलत हो गया। तो इस तीस का कौन सा हो जाएगा? बी हो जाएगा। इसमें देख लीजिए इसके बारे में, वाहिका ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं। एक वाहिका ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करता है, एक एपिथेलियल करता है, ठीक है। यह ग्रंथि कोशिका का ऐसा समूह है जो शरीर के विकास के लिए आवश्यक हार्मोन और प्रोटीनों का स्राव संश्लेषण करती है। दोस्तों हम देखेंगे पादप ऊतक बारे में, यानी प्लांट Tissue के बारे में। तो इसमें देखिए इसका पहला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा ऊतक, निम्न निम्न में से कौन सा पशु ऊतक प्रकार नहीं है? तो ये होता है मेरिस्टेमेटिक ऊतक जो होता है पशु प्रकार का नहीं होता है। तो जंतुओं के शरीर में उपकला ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक आदि पाए जाते हैं। मेरिस्टेमेटिक ऊतक पौधों में पाया जाता है। यह पादप ऊतक का एक प्रकार है। पादप ऊतक दो प्रकार के होते हैं, एक विभाज्य ऊतक होता है, एक अस्थायी होता है, ठीक है। जिसको विभाज्य ऊतक को ही क्या कहा जाता है? मेरिस्टेमेटिक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी पौधों का कौन सा भाग पौधों की जड़ों में, जड़ों से पौधों के शेष भागों में जल का परिवहन, तो जल का परिवहन दोस्तों जाइलम द्वारा किया जाता है और खाद्य पदार्थों का परिवहन फ्लोएम द्वारा किया जाता है। तो जल पूछा है, जल का परिवहन तो क्या हो जाएगा? जाइलम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन के लिए, तो पानी के लिए कौन हो जाएगा? जाइलम हो जाएगा, सी वाला। अगला क्वेश्चन है, मृदुतक और स्थूल ऊतक ऊतकों के प्रकार हैं। तो दोस्तों ये सरल स्थायी प्रकार के होते हैं। कौन से? सरल अस्थायी प्रकार के होते हैं मृदुतक, जिसको पेरेन्काइमा कहा जाता है, और ये स्थूल ऊतक होता है जिसे कोरेन्काइमा कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पादप ऊतकों के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो ये कौन सा है? पादप ऊतकों में संबंध कौन सा कथन गलत है? तो जाइलम में सामग्री दोनों दिशाओं में स्थानांतरित होती है, यही क्या है? गलत है, ठीक है। कौन सा ऑप्शन गलत है? डी वाला। तो इसके बारे में देख लेते हैं। एक से अधिक कोशिकाओं से मिलकर बने होने के कारण जाइलम और फ्लोएम के जटिल ऊतक आते हैं। ये दोनों पौधे में पाए जाने वाले संवहन ऊतक है। जाइलम व जाइलम जल व खनिज के संवहन में और फ्लोएम भोजन के संवहन में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। पैंतीस के बाद देखिए छत्तीस नंबर।
ऊतक संवहन पुल बनाते हैं। कौन संवहन पुल बनाते हैं? जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। कौन बनाते हैं? जाइलम और फ्लोएम ऊतक संवहन पुल बनाते हैं। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ऊतक युग्म संवहनी बंडल का गठन करता है? तो कौन सा संवहनी बंडल का करता है? जाइलम और फ्लोएम करता है। अगला क्वेश्चन है, फ्लोएम के अतिरिक्त निम्नलिखित में से सभी से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो ये जो फ्लोएम होता है, फ्लोएम वाहिका के अतिरिक्त इस सभी से मिलकर बना होता है, यानी फ्लोएम फ्लोएम वाहिका से मिलकर नहीं बनता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा अस्थायी ऊतक एक पौधे के कठोर और मजबूत बनाता है? ये बनाता है दोस्तों स्क्लेरेन्काइमा बनाता है। क्या बनाता है? स्क्लेरेन्काइमा बनाता है। ये अस्थायी पौधों को कठोर और अस्थायी बनाता है, ठीक है। कौन सा बनाता है? स्क्लेरेन्काइमा बनाता है। अब देखते हैं उनतालीस के बाद चालीस नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधों का बाह्य त्वचा का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा पौधों की बाह्य त्वचा का कार्य नहीं है? तो देखते हैं चालीस वाले क्या दिया दोस्तों, डी वाला, ठीक है। कौन सा दिया है? डी वाला। ये प्रकाश संश्लेषण बाह्य त्वचा का प्रमुख कार्य पौधों के शुष्कन पादप शरीर से जल की हानि तथा संक्रमण से रक्षा करना है। पत्तियों के बाह्य त्वचा तथा छाल में स्थित स्टोमेटा होता है जो गैसों के आदान प्रदान और वाष्पोत्सर्जन की क्रिया में मदद करता है। पौधों में प्रकाश संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हरी पत्तियों द्वारा होता है, न कि उसके किनारों द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? विभेदन कहा जाता है। अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को विभेदन कहा जाता है। लगातार विभेदन के माध्यम से जीव के शरीर में वृद्धि होती है। अगला क्वेश्चन है कि कोशिकाएं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती हैं, तो किसमें होती है? कोलेनकाइमा में। किसमें होती है? कोलेनकाइमा में, ठीक है। कोशिकाओं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती है, कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती है, किसमें होती है? कोलेनकाइमा में। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा के बारे में जरूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, इसके बारे में देखते हैं। और ये होता पौधे में लचीलेपन का गुण अस्थायी ऊतक, स्थूलकोण ऊतक यानी कोलेनकाइमा के कारण होता है, ठीक है। किसके कारण होता है? देखिए क्वेश्चन पूछता है कि पौधे में लचीलापन किसके गुण के कारण होता है? कोलेनकाइमा के कारण होता है, ठीक है। किसमें होता है? कोलेनकाइमा के होता है, और ये आंतरिक सामर्थ्य प्रदान करता है और स्क्लेरेन्काइमा में कहते हैं। यह पौधे के विभिन्न भागों में बिना टूटे हुए लचीलापन हो लाता है और यांत्रिक सहायता भी प्रदान करता है। तो ये पूछेगा यांत्रिक सहायता और लचीलापन किसके कारण होता है, तो किसके कारण होता है? कोलेनकाइमा के कारण होता है।
और यह ऊतक एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृत्त में पाया जाता है। इस ऊतक की कोशिकाएं जीवित, लंबी और अनियमित ढंग से कोनों पर मोटी होती है, लेकिन इनके सेलुलोज, हेमीसेलुलोज तथा पेक्टिन जमा होती है, इसलिए इनके कोने मोटे होते हैं। इनमें अंतरकोशिकीय स्थान नहीं होता। अगला क्वेश्चन है, पौधे में लचीलापन ऊतक के कारण होता है। किसके कारण होता है दोस्तों? कोलेनकाइमा के कारण। किसके कारण लचीलापन होता है? कोलेनकाइमा के कारण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन ऊतकों में कोशिकाएं जीवित होती हैं और लंबी और कोनों पर अनियमित अनियमित रूप से स्थूल होती हैं? तो किसमें हो जाएगा? कोलेनकाइमा में। ठीक है, किसमें हो जाएगा? कोलेनकाइमा में कोशिकाएं क्या होती है? जीवित होती हैं। अगर मृत एक पूछेगा मृत किसमें होती हैं, तो स्क्लेरेन्काइमा में मृत होती है, कोलेनकाइमा में जीवित होती हैं और कोनों पर क्या होती है? अनियमित रूप से होती हैं। अगला क्वेश्चन है, ये कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं से कोनों पर मोटी होती है, किसके कारण से मोटी होती है? सेलुलोज और पेक्टिन के कारण। ठीक है, कोलेनकाइमा ऊतक की कोशिकाएं कोनों पर मोटी हो जाती है, किसके कारण? सेलुलोज और पेक्टिन के कारण क्या हो जाती हैं? मोटी हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, ये ऊतक में कोशिकाएं जीवित, लंबी और कोनों पर अनियमित रूप से मोटी हो जाएंगी तो कौन सा हो जाएगा? ये कोलेनकाइमा हो जाएंगे। कौन सा हो जाएगा? कोलेनकाइमा। अगला क्वेश्चन है, सीव ट्यूब और सह कोशिकाएं मुख्य रूप से के संचारण के लिए उत्तरदायित्व होती है। किसके संचरण के लिए उत्तरदायित्व होती है? ये पौधे में भोजन के लिए। ठीक है, सीव ट्यूब और सह कोशिकाएं मुख्य रूप से पौधे में भोजन के लिए उत्तरदायित्व होती हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देख लीजिए, के जमाव के कारण दृढ़ ऊतक, ठीक है, यानी पैरेन्काइमा, दृढ़ ऊतक की कोशिकाएं भित्तियां मोटी होती है, किसके कारण? लिग्निन के कारण। दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। लिग्निन के जमाव के कारण दृढ़ ऊतक की कोशिकाएं भित्तियां, एक कोशिका भित्तियां क्या होती है? मोटी होती है। लिग्निन के जमाव के कारण दृढ़ ऊतक यानी स्क्लेरेन्काइमा, दृढ़ ऊतक को स्क्लेरेन्काइमा बोलता है, कि कोशिका भित्ति मोटी होती है। लिग्निन एक प्रकार प्राकृतिक गहरा पीला बहुलक है और यह पानी और कार्बनिक विलायक के व्यवहारिक रूप से अघुलनशील है। इस वजह से इसके गुण पौधों में कोशिका भित्ति की जल पारगम्यता को कम करते हैं। ठीक है, तो कौन सा इसमें से हो जाएगा? लिग्निन के कारण। अगला क्वेश्चन है, के कारण स्क्लेरेन्काइमा कोशिका की दीवार मोटी होती है। स्क्लेरेन्काइमा की कोशिका किसके कारण होती है? लिग्निन के कारण मोटी होती है। किसके कारण होती है? लिग्निन के कारण। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प तने और जड़ों के शीर्ष पर पाया जाता है? तो इस किसमें पाया जाता है? ये शीर्ष विभज्योतक में पाया जाता है। ठीक है, किसमें पाया जाता है? शीर्ष विभज्योतक में, ये तने और जड़ों के शीर्ष पर पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सरल अस्थायी ऊतक नहीं है? तो सरल अस्थायी ऊतक कौन सा नहीं है? तो दोस्तों जल, जाइलम और फाइल, जाइलम और फ्लोएम ये सरल अस्थायी ऊतक नहीं होता है, ये क्या होता है? जटिल अस्थायी ऊतक होता है, ठीक है। तो यानी कोलन कायमा, शकलन कायमा और जीवित ये क्या होते हैं? सरल अस्थायी ऊतक होते हैं। तो इसमें पूछा सरल अस्थायी ऊतक नहीं होते, कौन होते हैं? जाइलम और फ्लोएम ये जटिल वाले होते हैं, ठीक है। इक्यावन के बाद बावन देख लीजिए कि एक जटिल अस्थायी ऊतक है। जटिल अस्थायी ऊतक कौन होता है? एक फ्लोएम होता है और एक जल जाइलम। फ्लोएम और जाइलम दोनों क्या होते हैं? जटिल होते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ए वाला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक तरल अस्थायी ऊतक नहीं है? तो कह, कह रहा है एक तर एक सरल अस्थायी ऊतक नहीं है। तो दोस्तों जाइलम और फ्लोएम क्या होता है? जटिल होता है, ना कि सरल होता है। अगला क्वेश्चन है, समान अस्थायी ऊतक नहीं है, ठीक है। तो समान अस्थायी ऊतक नहीं है तो कौन सा हो जाएगा? ये जाइलम हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? जाइलम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सरल अस्थायी ऊतक नहीं है? तो सरल अस्थायी ऊतक कौन सा नहीं होगा? जाइलम होगा। वही क्वेश्चन देखिए दोस्तों, बार बार घुमा पूछा है। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक मुख्य रूप से मृत कोशिकाओं से बना होता है? शकलन कायमा होता है दोस्तों, कोशिकाओं से बना होता है। इसमें जाइलम दिया, लेकिन अच्छा शकलन कायमा ऑप्शन नहीं दिया होगा तब, हाँ मृत कोशिकाओं से बना होता है, ठीक है, वो होता है शकलन कायमा भी होता है, अगर नहीं दिया तो जाइलम भी होता है। जाइलम ऊतक मुख्य ऊतक मुख्य रूप से मृत कोशिकाओं से बना होता है। यह एक संवहन ऊतक है। इसका कार्य जड़ों द्वारा अवशोषित जल तथा खनिज लवणों को पौधे में विभिन्न भागों तक पहुंचाना होता है। दोस्तों अगर ये जाइलम ना दिया होता, शकलन कायमा दिया होता तो वहीं हो जाता। अगला क्वेश्चन है, पौधों में उसको पौधों में उस ऊतक का नाम बत, नाम क्या है जो जड़ों से पौधों के अन्य हिस्सों में पानी और खनिज पहुंचाता है? तो कौन सा हो जाएगा दोस्तों? जाइलम हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? जाइलम हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा इसका? जाइलम। दोस्तों जहाँ पर भी पानी की बात करें तो क्या हो जाएगा? जाइलम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पौधों में कौन सा ऊतक पानी का संवहन करता है? दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पौधों में कौन सा ऊतक पानी का संवहन करता है? तो पानी का संवहन कौन करता है? जाइलम करता है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से ऊतक, कौन सी कोशिकाएं जड़ों से पौधों में अन्य भागों तक जल का परिचालन करती है? तो कौन करती हैं? ये जाइलम करती है। कौन करती हैं? जाइलम करती है। उनसठ के बाद साठ ही है।
निम्नलिखित में से कौन पौधों में जल के वहन से संबंधित है? तो जल के वहन से कौन संबंधित है? जाइलम। कौन सा है? जाइलम। साठ के बाद इकसठ देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक अंतरकोशिकीय क्षेत्र बड़ा होता है? बताना है कि कौन सा अंतरकोशिकीय क्षेत्र बड़ा होता है। तो किसका होता है? पैरेन्काइमा का, ठीक है। अंतरकोशिकीय क्षेत्र क्या होता है? बड़ा होता है पैरेन्काइमा का। पैरेन्काइमा ऊतकों में सभी कोशिकाएं समव्यासी तथा पतली भित्तियुक्त होती हैं। मृद मृदुतक कोशिकाएं अंडाकार, गोल अथवा बहुमुखी होती है तथा कोशिकाओं के बीच अंतरकोशिकीय यानी इंटरसेलुलर स्पेस क्षेत्र क्या होता है? बड़ा होता है। अगला क्वेश्चन है, पौधों के तने में छल्लों के रूप में पाई जाने वाली आकृति जो उनकी वृद्धि में सहायक होती है, निम्न में से कौन से ऊतक पाए जाते हैं? तो क्या होता है? ये लेटरल मेरिस्टेमेटिक ऊतक होता है। देखो इसमें पूछा था पौधों के तनों में छल्लों के रूप में पाए जाने वाली आकृति जो उनकी समृद्धि में सहायक होती है, निम्न से कौन सा ऊतक होता है? ये होता है लेटरल मेरिस्टेमेटिक ऊतक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बासठ के बाद तिरसठ कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक जड़ों से खाद्य पदार्थों का परिसंचरण करता है? खाद्य पदार्थों का क्या हो जाएगा? फ्लोएम हो जाएगा। हम्म, इसमें जाइलम ही दिया दोस्तों। पूछा है कि कौन सा ऊतक जड़ों से खाद्य पदार्थों का परिसंचरण करता है? तो जाइलम जटिल ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। सभी कोशिकाएं मिलकर कोई सामान्य कार्य करता है, जैसे जाइलम फ्लोएम। जाइलम जड़ और उसमें घुले लवणों का संवहन करता है, जबकि फ्लोएम पत्तियों द्वारा निर्मित भोज्य पदार्थों का संवहन करता है। तो दोस्तों जो फ्लोएम होता है पत्तियों द्वारा सिर्फ भोजन को करता है और यहाँ जड़ दे दिया, इसलिए कौन सा सही हो जाएगा? ये, ये जाइलम हो जाएगा, ठीक है। अगर पत्तियों द्वारा भोजन का वो करता तो कौन सही हो जाता है? ये फ्लोएम हो जाता है, लेकिन ये जड़ द्वारा कहा तो क्या होगा? जाइलम ही होगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है ऊतक की कोशिकाएं अलग अलग प्रकार के स्थायी ऊतक बनाने के लिए पृथक होती हैं, तो क्या हो जाता है? देखिए अलग अलग प्रकार के अस्थायी ऊतक बनाने के लिए पृथक होती है तो क्या हो जाएगा? ये विभाजन वाली हो जाएगा, ये विभज्य ऊतक होता है। क्या हो जाता है? विभज्य ऊतक होता है, ठीक है, मेरिस्टेमेटिक जिसको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, अस्थायी ऊतक के अंतर्गत अंतर्गत वर्गीकृत किए जाते हैं, तो अस्थायी ऊतक के अंतर्गत कौन से वर्गीकृत किए जाते हैं? मैरिस्मेटिक। कौन किया जाते हैं? मैरिस्मेटिक यानी विभाज्य ऊतक कहलाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मैरिस्मेटिक ऊतक एक विशेष भूमिका निभाते हैं और अपनी विभाज करने की क्षमता को त्याग देते हैं और तब बनाते हैं। तब जब विभाजित करने की क्षमता को त्याग कर देते हैं तब वो अस्थायी ऊतक बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊतक एकमात्र पादप ऊतक है जो इस कोशिका विभाजन द्वारा नई कोशिकाओं का उत्पादन करता है।
तो कौन करता है? ये विभाजित विभा, विभाज्योतक या मैरिस्मेटिक। इसको क्या कहा जाता है? विभाज्योतक या मैरिस्मेटिक, ठीक है। विभाजन द्वारा, तो दोस्तों विभाजन से क्या पता चलेगा? विभाज्योतक हो जाएगा। इसके नाम से थोड़ा देखिएगा। अड़सठ ही है कि रूट टिप या शूट टिप में कौन सा ऊतक पाया जाता है? तो क्या हो जाता है? विभाज्योतक ऊतक। कौन हो जाता है? विभाज्योतक ऊतक रूट टिप या शूट टिप में पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अड़सठ के बाद उनहत्तर नंबर। अंतर्वेशी विभाज्योतक यानी इंटरसेलुलर ये मेन सिस्टम पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं? पत्तियों के तल में। कहाँ पाए जाते हैं? पत्तियों के तल में पाए जाते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्तर देख लीजिए, के कारण जल जड़ तथा तने के घेरे में वृद्धि होती है तो क्या होती है? पार्श्व विभज्योतक। किसके कारण होती है? पार्श्व विभज्योतक, लेटरल वाला। अगला क्वेश्चन है, एक पौधे के तने या जड़ का घेरा किस कारण बढ़ता है? किसके कारण बढ़ता है? लेटरल मेरिस्टेम के कारण बढ़ता है। किसके कारण बढ़ता है? लेटरल मेरिस्टेम के कारण बढ़ता है। अगला क्वेश्चन है, तने या जड़ का घेरा, तो वही हो जाएगा लेटरल, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं? पार्श्व विभाज्योतक बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अग्रज शीर्षस्थ मेरिस्टेमेटिक के शीर्ष विकसित होती हैं तो ये कहाँ होती है? तना और जड़ में। दोस्तों क्लास नाइन्थ का एनसीईआरटी का बुक आप कहीं भी मिलेगा, उसको उस उसमें दिया है, ठीक है। ऊतक के बारे में वहाँ से डिटेल है, उसको ज़रूर पढ़ लीजिए एक बार। जब आपका वो थ्योरी वाला कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तभी मल्टीपल चॉइस वाला एग्जाम में आप सही कर पाएंगे, नहीं तो नहीं सही कर पाएंगे, वहाँ का आपसे गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए उसको एक बार डिटेल में ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये है तिहत्तर नंबर, अग्रस्थ शीर्षस्थ मेरिस्टेमेटिक के शीर्ष विकसित होती हैं, एक पाया जाता कहाँ पे पाया जाता है? ये तना और जड़ में पाया जाता है। कहाँ पे पाया जाता है? तना और जड़ में। अगला क्वेश्चन है, पौधों में प्राथमिक वृद्धि इससे होती है, तो किससे होती है? पौधों में प्राथमिक वृद्धि इससे होती है सी और डी से, यानी अंतर्वेशी विभाज्योतक और शीर्ष विभाज्योतक, ठीक है। पौधे में प्राथमिक वृद्धि किसमें होती है? अंतर्वेशी विभाज्योतक और शीर्ष विभाज्योतक। अगला क्वेश्चन है, एरियो एरियोलर ऊतक अंगों के स्थान भरता है, अंगों को सहारा देता है और ऊतकों की मरम्मत करता है। तो पचहत्तर का कौन सही हो जाएगा दोस्तों? पचहत्तर का ये सही हो जाएगा। अभी देखते हैं इसके बारे में। ये हो जाएगा ए वाला, यानी अंदर देखो एरियोलर ऊतक अंगों के अंदर के स्थान भरता है, ठीक है। एरियोलर ऊतक अंगों के अंदर के स्थान भरता है और आंतरिक अंगों को सहारा देता है और ऊतकों की मरम्मत करता है, ठीक है, आंतरिक अंगों को सहारा देता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं छिहत्तर नंबर, छिहत्तर नंबर है कि निम्न में से कौन से पौधे के ऊतक कोशिका विभाजन में सक्षम है? तो कौन सा कोशिका विभाजन में विभज्योतक क्या हो जाएगा? विभज्योतक। जब भी विभाजन की बात करेगा तो क्या हो जाएगा? विभज्योतक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन अस्थायी ऊतकों में कोशिकाएं मृत होती है? तो किसमें होती हैं दोस्तों? स्क्लेरेन्काइमा में। अभी दोस्तों इसके एक क्वेश्चन आया था, उसमें ऑप्शन में नहीं दिया था, उसमें पूछा था कि किन अस्थायी ऊतकों में कोशिकाएं मृत होती है, तो स्क्लेरेन्काइमा भी होता है। अगर स्क्लेरेन्काइमा नहीं दिया होता तो जाइलम में भी होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि कौन सा दिया है। तो जब जाइलम देगा तो स्क्लेरेन्काइमा नहीं देगा, और स्क्लेरेन्काइमा देगा तो जाइलम नहीं देगा, ठीक है। तो दोनों में मृत कोशिकाएं होती है, तो इसका कौन सा हो जाएगा? सी वाला। अगला क्वेश्चन है कि मृत ऊतक मृत कोशिकाओं के संयोजन से बना होता है, तो स्क्लेरेन्काइमा क्या होता है? मृत कोशिकाओं से बना होता है। ये सब कहाँ पाए जाते हैं? नारियल के छिलके में, ठीक है। नारियल का जो छिलका होता है उसमें स्क्लेरेन्काइमा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नारियल की छाल का निर्माण किस ऊतक द्वारा होता है? सेम क्वेश्चन आ गया, स्क्लेरेन्काइमा के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार का ऊतक नारियल की भूसी बनाता है? तो ये स्क्लेरेन्काइमा हो जाएगा, ठीक ठीक है। तो सी वाला ऑप्शन से हो जाएगा। इक्यासी देखिए, ऊतक का निर्माण मृत कोशिकाओं से हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा हो जाएगा। इक्यासी का भी ए हो जाएगा। सेम क्वेश्चन है। तो की कोशिकाएं मृत होती हैं, किसकी होती हैं? दृढ़ ऊतक की, ठीक है। किसकी होती हैं? दृढ़ ऊतक की कोशिकाएं क्या होती हैं? मृत, ये क्या होती हैं? ये मृत होती है, ठीक है, दृढ़ ऊतक की, ठीक है। अगला क्वेश्चन बयासी के बाद तिरासी देखते हैं कि निम्न में से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है? किसमें पाई जाती है कठोर कोशिका भित्ति? स्क्लेरेन्काइमा में पाई जाती है, कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, वनस्पति ऊतक का परिपक्वता पर जीवित प्रोटोप्लाज्म धारण नहीं करती हैं, तो दृढ़ ऊतक, ठीक है। वनस्पति ऊतक का दृढ़ ऊतक परिपक्वता पर जीवित प्रोटोप्लाज्म धारण नहीं करती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है पचासी नंबर, साधारण अस्थायी ऊतकों के तीन प्रकार हैं। साधारण अस्थायी ऊतकों के तीन प्रकार कौन से होते हैं? एक पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी हो जाएगा। पीसीएस याद कर लीजिए दोस्तों, पीसीएस नहीं पेरेन्काइमा, एक सी से कोलेनकाइमा, एस से स्क्लेरेन्काइमा, पीसीएस याद कर लीजिए आप लोग। ये किस प्रकार के ऊतक में एक समान कार्य करने वाली विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होती हैं? किस प्रकार के ऊतक में एक समान कार्य करने वाली, तो जटिल ऊतक में, ठीक है। किसमें होती हैं? जटिल में। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो पादप कोशिका भित्ति सेल्यूलोज और पेक्टिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज और पेक्टिन की बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, पौधों में फ्लोएम का कार्य होता है। पौधे में फ्लोएम का कार्य क्या होता है? ये खाद्य खाद्यों का प्रवाह, यानी खाद्य पदार्थों का क्या करता है? प्रवाह करता है। अगला क्वेश्चन है, पौधों के सभी भागों में भोजन पहुंचाता है, कौन पहुंचाता है? भोजन पहुंचाता है तो क्या हो जाएगा? फ्लोएम हो जाएगा, नवासी का बी हो जाएगा। इसके बाद नब्बे देखते हैं क्वेश्चन। पौधों में फ्लोएम के परिवहन के लिए उत्तरदायित्व है, तो फ्लोएम क्या करता है भाई? ये भोजन को पहुंचाता है। क्या करता है? भोजन को पत्तियों से पहुंचाता है दोस्तों, ध्यान रखना। अगर सॉरी पत्तियों से पहुंचाता है। अगला क्वेश्चन है कि पतली कोशिका भित्ति के साथ अपेक्षाकृत अवशिष्ट कोशिका होती हैं, किसकी होती हैं? पेरेन्काइमा की। किसकी होती हैं? पेरेन्काइमा की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, में कोशिकाओं को ढीला पैक किया जाता है ताकि बड़े अंतःक्रियात्मक रिक्त स्थान मिल सके, तो मृदुतक में, किसमें? मृदुतक में। मृदुतक में कोशिका को ढीला पैक किया जाता है ताकि बड़े अंतःक्रियात्मक रिक्त स्थान मिल सके। में पतली कोशिका भित्ति के साथ अपेक्षाकृत गैर विशिष्ट कोशिकाएं होती हैं, किसमें? पैरेन्काइमा में पतली कोशिका भित्ति के साथ अपेक्षाकृत गैर विशिष्ट कोशिकाएं होती हैं, किसमें? पैरेन्काइमा में। अगला क्वेश्चन है, अधिक अंतरकोशिकीय प्रसार के लिए कोशिकाएं विरल रूप में संचारित होती है पैरेन्काइमा में, ठीक है। पैरेन्काइमा में जो इंटरसेलुलर स्पेस होता है वो क्या होता है? अधिक होता है, यानी अंतरकोशिकीय प्रसार क्या होता है? अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है कि ऊतक की कोशिकाएं बहुत सक्रिय होती हैं, इनमें घने कोशिका द्रव्य, साइटोप्लाज्म, पतली कोशिका रस, भित्तियां, मुख्य नाभिक और कम रिक्तिकाएं होती हैं। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? पंचानवे का ए हो जाएगा। पंचानवे का क्या हो जाएगा? ए वाला सही होगा, यानी विभाज्योतक, विभाज्योतक मेरिस्टेमेटिक, ठीक है। ऊतक की कोशिकाएं बहुत सक्रिय होती हैं, इनमें घने कोशिका द्रव्य, साइटोप्लाज्म, पतली कोशिका रस भित्तियाँ, मुख्य नाभिक और कम रिक्तियाँ होती है। किसमें होती हैं? ये विभाज्योतक में होती हैं। पंचानवे के बाद छियानवे देखते हैं, निम्न में से कौन सा ऊतक कोशिका विभाजन में सक्षम होता है? तो कोशिका विभाजन में क्या हो जाएगा? विभाज्योतक ऊतक हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न प्रकार के स्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए ऊतक की कोशिकाओं को अलग किया जाता है, किसमें किया जाता है? मेरिस्टेमेटिक में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पादप ऊतक मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एक होता है विभाज्योतक ऊतक और एक सरल अस्थायी ऊतक। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सॉरी दोस्तों, सी वाला सही होगा, विभाज्योतक ऊतक और अस्थायी ऊतक, ठीक है। एक होता है विभाज्योतक ऊतक और एक क्या होता है? अस्थायी ऊतक। अस्थायी ऊतक में दो प्रकार के होते हैं। तो छान अंठानवे का क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा।
निन्यानवे का निम्न में से कौन से अस्थायी ऊतक का उदाहरण है? बताने कौन सा अस्थायी ऊतक का उदाहरण है? तो जाइलम। जाइलम क्या हो जाएगा? अस्थायी ऊतक का उदाहरण है। कि निम्न में से कौन सा जाइलम का प्रकार नहीं है? तो जाइलम का प्रकार कौन सा नहीं है? सीव ट्यूब नहीं होता है। सौ के बाद देखते हैं एक सौ एक नंबर। कौन सा ऊतक पौधों के प्रकाश संश्लेषण हिस्सों से सामग्री के परिवहन में मदद करता है? तो कौन करता है? फ्लोएम करता है। कौन सा करता है? फ्लोएम करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं एक सौ दो, दृढ़ ऊतकों से बना बना है। कौन सा दृढ़ ऊतक से बना होता है? निर्जीव कोशिका। कौन सा बना होता है दृढ़ ऊतक से? निर्जीव कोशिका। अगला क्वेश्चन है कि रेगिस्तानी पौधों के बाह्य बाह्य त्वचा एपिडर्मिस की एक मोटी मोमी परत होती है। किसका? क्यूटिन का। ठीक है, क्यूटिन की एक मोमी परत होती है। अगला क्वेश्चन है, वृक्षों में सामग्री के परिवहन में सहायक ऊतकों को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? संवहनी ऊतक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? संवहनी ऊतक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक वृक्ष की बाहरी संरक्षी परत कहलाता है। ठीक है, एक वृक्ष की बाहरी संरक्षी परत क्या कहलाता है? तो देखते हैं एक सौ पाँच का क्या दिया है, सी दिया है। क्या कहलाता है? वल्कल कहलाता है। ठीक है, एक वृक्ष की बाहरी संरक्षी परत को क्या कहा जाता है? वल्कल कहा जाता है। दोस्तों इस तरह से देखिए ये वाला ये टॉपिक कवर हो गया। अब अगले वीडियो में अगला टॉपिक को कवर करेंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिए। दोस्तों लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।